और दोस्तों कैसे हो आप लोग, मैं आप सभी को welcome करता हूं आपके favourite YouTube channel JR tutorials में। दोस्तों मेरा नाम है गौरव मुंद्रा और मैं आप सभी को पढ़ाता हूं एसपी ओसीएम एंड इकोनॉमिक्स। तो दोस्तों कैसे हो यार आप सभी, एक बार कमेंट सेक्शन में बताना है, ठीक है। बाकी जितने भी स्कूल के बच्चे हैं, छोटे छोटे बच्चे बाई चांस इस वीडियो पे आ चुके हैं तो मैं उनको बता दूं दोस्तों ये है कॉमर्स का लेक्चर, लेकिन अब आप आए हो तो आपको अपने बड़े भाई का जो इंट्रोडक्शन है ये सुन के जाना है, ठीक है। और बाकी ये जो वीडियो होगा आपके कॉमर्स के प्यारे प्यारे बच्चे हो गए, आपके जितने भी आपके फ्रेंड्स हो गए, अगर आपका भाई कोई कॉमर्स में है तो आपको ये वीडियो उनको शेयर करनी है, ठीक है। पक्के से कर दोगे आप, और खासकर उन्हें करना है जिन्होंने एसपी का सब्जेक्ट लिया हुआ है ऑप्शन में, क्योंकि दोस्तों आज जो लेक्चर है ना ये एसपी का लेक्चर है, ठीक है। उसमें भी लेसन नंबर टेन को आज हम कवर करने वाले हैं, जिसमें लेक्चर नंबर वन ये होने वाला है। मैंने कंटेंट देखा, लेक्चर नंबर टू इस लेसन का लास्ट लेक्चर होगा और मुझे लगता है दोस्तों इस लेसन से ना एक क्वेश्चन बनता है फॉर श्योर एग्जाम में, और मैं आपको बता भी दूंगा कौन सा बनने वाला है। अरे गिन के आपको चार टॉपिक जो है दोस्तों सीखना है, तो साथ दोगे कि नहीं पूरा? फ्री के फोर टू फाइव मार्क्स यहां से हम कवर करने वाले हैं, जो हर कोई बच्चा मेरे साथ कवर कर लेगा। सेल्फ स्टडी में देखो आप, आपको लग रहा है यार सर देखने में तो इजी लग रहा है, मैं खुद ही कर लूंगा ना सर, ठीक है खुद से करो, लेकिन एक बार ये जो लेक्चर है इसको देख के कर लो, है ना। एक घंटे मैक्स टू मैक्स ये चैप्टर को आपको देना है, मेरे साथ ही देना है। जैसे जैसे अभी आप मैं जैसे आपको सिखाऊंगा ना, आपको वहां के वहां ही याद करना है। And I am hundred percent sure कि आप लोग साथ में साथ कर लोगे। अब जो बच्चा मेरे साथ शुरुआत से बना हुआ है उसको भी पता है हम साथ में साथ कितने सारे पॉइंट्स इसे याद कर लेते हैं, ठीक है। करते हैं कि नहीं एक बार बताओ यार आप लोग कमेंट सेक्शन में, ठीक है। बाकी देखो आज का जो लेक्चर है ना यार, ये हर कोई बच्चा सीख लेगा। अगर कोई बच्चे की पुराने के लेसन कवर नहीं हो रखे हैं कोई बात नहीं, आपका लेक्चर नंबर टेन तो कवर हो जाएगा, लेकिन लेक्चर नहीं लेसन। और दोस्तों लेसन नंबर नाइन जो है ना, अगर वो किसी बच्चे ने मिस किया है तो आज इस लेक्चर में तो नहीं, लेकिन इस लेसन के अगले लेक्चर्स में हम कुछ ऐसे चीजों के बारे में डिस्कस करेंगे जो कि है लेटर, ठीक है। तो वो लेटर क्या होता है, कैसे लिखना है, दोस्तों हमने लेसन नंबर नाइन में सीखा था, सीखा था कि नहीं एक बार मुझे बताओ। तो अगर आपने वो नहीं देखा है तो आपको फिर नहीं समझेगा। आज का लेक्चर तो आपको फिर भी समझ आ जाए, लेकिन लेक्चर नंबर टू में आप क्या करोगे, है ना। तो जितने भी बैकलॉग्स है ना यार उसको आप कवर करो। ये दोस्तों लेक्चर नंबर वन है, ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना। तो चलो स्टार्ट करते हैं इस लेसन के साथ। क्या लिखा है भाई, पहला Correspondence With Directors, ठीक है। मतलब सर आपको कुछ तो करना है, क्या करना है, डायरेक्टर्स के साथ कुछ तो करना है, इतना समझा सर हमें लेसन का नाम रीड करते हुए। लेकिन सर ये करस्पॉन्डेंस, देखो वैसे तो करस्पॉन्डेंस का अगर आप लिटरल मीनिंग देखो, इसका मतलब ये है कि आप कुछ राइट में कुछ अपनी बात जो है उनके तक पहुंचाना चाहते हो, यानी कि दोस्तों कम्युनिकेशन करना। इन शॉर्ट करस्पॉन्डेंस का मतलब होता है आप कम्युनिकेट कर रहे हो इन रिटर्न वे, ठीक है, समझ गया। कम्युनिकेशन क्या होता है पता है ना यार, ठीक है, I hope पता है यार, अब ऐसी बच्चे वाली बातें ना करो। क्या है करस्पॉन्डेंस, यानी कि कम्युनिकेशन विद डायरेक्टर्स। अब दोस्तों मतलब कि आप ये समझ रहे हो हमें कुछ अपनी बात पहुंचानी है, लेकिन किसको पहुंचानी है, डायरेक्टर्स को। हम जो है दोस्तों अपना मैसेज जो है सबके बिहाफ में कन्वे करना चाहते हैं, ठीक है। अब बच्चा कह रहा है सर लेकिन डायरेक्टर्स को अपनी बात जो है कौन रखेगा? दोस्तों आपको भी पता है ये जो पूरा लेक्चर, ये जो पूरा सब्जेक्ट जो है ना यार, ये कंपनी के सेक्रेटरी की तरफ आपको एक INTRODUCTION करना चाहता है, ये आप समझते हो कि नहीं, ठीक है। अब ये जो चैप्टर में ना दोस्तों आप सीखोगे कि एक सेक्रेटरी जो है, कंपनी सेक्रेटरी जो है, वो डायरेक्टर से कब कब बात करेगा, कैसे बात करेगा, किस वे में बात करेगा, और जब वो बात करेगा, है ना, जब वो अपना मैसेज उसको देगा, इंफॉर्मेशन अपना उसको देगा, तो किस वे में देगा, ठीक है, ये लेसन हमें वो सिखाएगा। अब दोस्तों I hope आपको पता है, ठीक है, कोई ब्लैंक स्लाइड निकालता हूं, कोई किधर नहीं जाएगा। अब दोस्तों देखिए, जैसे ये डायरेक्टर है कंपनी का, डायरेक्टर हो गया, सीईओ हो गया, चेयरमैन हो गया कंपनी का, कंपनी का मैनेजिंग डायरेक्टर हो गया। यहाँ पे ये लोगों को इंफॉर्मेशन पता है कौन प्रोवाइड करता है जब उनको कुछ लीगल डॉक्यूमेंट्स के बारे में जानना है, जब वो जानना चाहते हैं कि क्या अपनी जो कंपनी है सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस को कंप्लाई कर रही है, कंप्लाई यानी कि मेक श्योर कर रही है वो अच्छे से फॉलो हुआ है कि नहीं, से कंप्लाई बोलते हैं। ये कंप्लाई करने की ड्यूटी पता है किसकी होती है? सीएस की ड्यूटी होती है। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे गवर्नेंस को आप लोग कंप्लाई करना है। गवर्नेंस यानी कि एक बहुत बड़ा वर्ड है, जब आप आगे जाओगे आप सीखने को मिलेगा। अगर कोई बच्चा जो सीएस का कोर्स करना चाहता है तो गवर्नेंस की एक पूरी बुक है सौ मार्क की, ठीक है, आपको उसको क्रैक करनी है तभी आपको अपनी डिग्री मिलेगी। चलिए वो बात अलग है। अब कंप्लाई, आपको क्या कंप्लाई करना है, एक सीएस को क्या क्या कंप्लाई करना पड़ता है बताओ मुझे, चलो आप लोग बताओ। बच्चा कह रहे sir rules and regulations, okay very good. बच्चा कह रहे sir different kinds of laws, ठीक है, बहुत अच्छी बात है, ठीक है, और बताओ, और बताओ। चलो बच्चा कह रहा सर गवर्नमेंट जो भी सर्कुलर निकाले, नोटिफिकेशंस निकाले, नोटिफिकेशंस निकाले, ऑर्डिनेंस निकाले। बच्चा कह रहा सर आज आप बहुत जोश में आए हो, ये सर्कुलर, नोटिफिकेशन, ऑर्डिनेंस क्या है ये सब, ऐसे नए नए शब्द आप मेरे सामने बोल रहे हो। गूगल करो, कमेंट सेक्शन में लिखो, डाउट है मेरे को पूछो इंस्टाग्राम पे। ये आपकी ड्यूटी है, ये आपके सब्जेक्ट का, ये जो मैं बात कर रहा हूँ ना, ये जो मैटर है आपके सब्जेक्ट का भी नहीं है, एकदम आउट ऑफ सिलेबस है, लेकिन अब आप कॉमर्स में आ चुके हो। ये तीन वर्ड्स के बारे में आपको जानना बहुत ज्यादा जरूरी है। डाउट है कमेंट सेक्शन में पूछो, इंस्टाग्राम पे पूछो, खुद एफर्ट्स लो, मुझे लगेगा आपने एफर्ट्स लिया है तभी ही मैं आपको तीन टॉपिक जो है सिखाऊंगा। आपके पूरे बुक में आपको ये शब्द नहीं मिलने वाले, लेकिन आप कॉमर्स के बच्चे हो, ठीक है, समझ रहे हो क्या बोला मैंने, ऑर्डिनेंस, नोटिफिकेशन, सर्कुलर, ठीक है, आपकी ड्यूटी है। अब दोस्तों ये सब चीजें कौन मेक श्योर करता है अच्छे से हो रहा है ना भाई, सारे लॉज, रूल्स एंड एप्लीकेशन सब कुछ अप्लाई हो गए, ठीक है, ये कौन मेक श्योर करता है, एक कंपनी सेक्रेटरी। जैसे ही वो मेक श्योर करता है, हाँ चलो भाई सब अच्छे से हो गया, अब जाता हूं डायरेक्टर को बताता हूं, इसके साथ ही साथ और भी कुछ इंफॉर्मेशन डायरेक्टर को बताना हो तो कौन बताता है, बच्चा कह रहा है सर कंपनी सेक्रेटरी, बिल्कुल सर। तो कंपनी सेक्रेटरी जब डायरेक्टर्स के पास कुछ अपनी बात लेके जाएगा, ठीक है, कौन, एक बार वापस बोलो, जब कंपनी सेक्रेटरी डायरेक्टर्स के पास अपनी कुछ बात ले जाएगा, अपनी कुछ इंफॉर्मेशन जब वो डायरेक्टर को प्रोवाइड करना चाहेगा, या फिर जब डायरेक्टर कंपनी सेक्रेटरी को बुलाए, अरे कंपनी सेक्रेटरी इधर आना, हाँ मुझे आपसे कुछ इंफॉर्मेशन चाहिए, जब डायरेक्टर्स ऐसा कुछ आपके साथ कहे सारे सीएस के साथ, तब उस कंपनी सेक्रेटरी को क्या क्या करना है, क्या प्रिकॉशंस लेना है, precautions to be taken by CS while corresponding, यानी कि वाइल कम्युनिकेटिंग विद डायरेक्टर्स। इसका मतलब ये दोस्तों, एक कंपनी सेक्रेटरी को जब वो डायरेक्टर से बात करे कैसे बात करें, इन रिटर्न वे में करे, फॉर्मल वे में करे, वर्बली करे, ओरली करे, जैसा चाहे वैसे वे में कम्युनिकेशन करे, लेकिन उसको मेक श्योर करना है जब वो डायरेक्टर से बात करे किस वे में करे, ठीक है। एकदम बच्चों वाला टॉपिक है ये। पांच हेड पॉइंट्स अभी के अभी याद कर लो। चलो एक बार वापस साथ में देखो। प्रॉम्प्ट रिप्लाई, डायरेक्टर ने आपसे कुछ इंफॉर्मेशन के लिए मैसेज किया आपको, ठीक है, आपको मेल आया, सीएस हो आप, आपको मेल आया, डायरेक्टर ने आपसे कुछ इंफॉर्मेशन मांगी और बोला सुनो ना सीएस, सुनो ना यार, अरे सुनो ना यार, आपसे बात कर रहा हूँ, ये जो इंफॉर्मेशन है कंपनी की है ना, ये प्लीज मुझे प्रोवाइड कर दो। ये जो लॉ है, क्या हमारी कंपनी, क्या हमारी कंपनी इन्वायरमेंट लॉ को अच्छे से फॉलो कर रही है क्या, प्लीज ये वाला एक इंफॉर्मेशन मुझे प्रोवाइड कर दो ना आप, ठीक है। और आपको कब तक प्रोवाइड करनी है, दो दिन के अंदर, within forty eight hours, within forty eight hours. अब ये जो सीएस है ना, इसने मेल रीड कर लिया, अच्छा 48 आवर्स ना, अरे बहुत टाइम है अभी, आराम से दूंगा यार, 48 आवर्स तो मतलब बहुत होता है, बहुत हो गया, ठीक है, बहुत हो गया, अरे बहुत हो गया, एक दिन निकल गया, दो दिन निकल गया, चलो सीएस भाई इसको याद ही नहीं रहा, इसको रिप्लाई करना था। तो आपको ऐसे नहीं होना है, आपको क्या है, प्रॉम्प्ट रिप्लाई है। जब जब आपको डिमांड करी गई है इंफॉर्मेशन की, आपको उससे पहले ही, ठीक है, विद इन नहीं, विद इन तो अपने लिए वो लास्ट होता है भाई, 48 आवर्स बोला है ना, आपको मेक श्योर करना है आप उसको बहुत पहले ही वो इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर लो, क्योंकि दोस्तों अगर आप इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करेगा सीएस तभी तो वो डायरेक्टर आगे का काम करेगा ना। अब सोचो यार 48 आवर्स तक वो वेट कर रहा है, हाँ हाँ अरे मैंने सीएस को बोला इन्फॉर्मेशन भेजने को, पता नहीं भेज क्यों नहीं रहा, निकालना पड़ेगा लगता है इसको ऑफिस से, है ना। ऐसी बात ना हो, जैसे ही आपको डिमांड कर दिया इन्फॉर्मेशन का, आपको प्रोवाइड करना है, ये सेक्रेटरी की एक ड्यूटी है, ये प्रिकॉशंस, ये मेक श्योर करना है जब वो डायरेक्टर से बात कर रहा है वो सारी चीजें अच्छे से करे। भाई डायरेक्टर है कंपनी का, है ना, डायरेक्टर ने ही आपको अपॉइंट करा है सीएस, डायरेक्टर का जब मन चाहे आपको निकाल सकता है। ऑब्वियसली वैलिड रीजंस होने चाहिए, गुड फेथ में होना चाहिए कंपनी के, वो सब अलग बात है, लेकिन कंपनी के डायरेक्टर को लगता है यार कैसा सीएस है, इंफॉर्मेशन मांगा देता नहीं, कंप्लाई करने को बोला रूल्स एंड रेगुलेशंस लॉस के साथ, सारे डॉक्यूमेंट्स अच्छे से वेरीफाई है कि नहीं, करता ही नहीं है, इसको निकालना पड़ेगा। अगर डायरेक्टर ऐसा बोल दिया तो देखो यार नाराज नहीं करना उसको, ठीक है। जब उसने रिप्लाई मांगा है विद इन अ टाइम, उससे पहले ही आपको मेक श्योर करना है। फिर क्या है पोलाइटनेस, यार जो सीएस है ना, अगर ये डायरेक्टर से बात करे, बोलिए ना सर क्या चाहिए आपको, अच्छा ये चाहिए क्या, अरे सर हो जाएगा, पोलाइटली आपको उसकी बात को मनवाना है, ठीक है, एकदम आराम से एकदम प्यार से बात करना है। जब आप एक कंपनी सेक्रेटरी हो, और नॉट ओनली आप जब एक कंपनी सेक्रेटरी हो दोस्तों, जब आप अपने सीनियर से बात करते हो थोड़ा सा रेस्पेक्टफुल वे में बात करो, है ना। ऑब्वियसली वो आपको कुछ ज्ञान की बात देगा, कुछ गलत बात करे तो चल जाना, लेकिन अगर वो अच्छी बात कर रहे हैं तो उसको पोलाइटली जवाब दो। जैसे मेरे काफी बच्चे हैं जो मुझे एकदम पोलाइटली मैसेज करते हैं, मुझे काफी अच्छा लगता है, कोई बात नहीं, ये एक वे है कि आप अपना रेस्पेक्ट उन्हें दिखाना चाहते हो, जो कि बिल्कुल गलत नहीं है।
अब दोस्तों एक सीएस है, अब वो एक डायरेक्टर है यार कंपनी का, वो पूरी कंपनी को मैनेज कर रहा है। हाँ नो डाउट आप भी केएमपी हो, आप भी कंपनी के बहुत बड़े व्यक्ति हो, सीएस जो हो, लेकिन वो भी तो डायरेक्टर है। जैसे आप एक बड़े व्यक्ति हो, वो भी एक बड़ा व्यक्ति है। अरे प्यार से बात कर लो उससे, प्यार से ही तो दुनिया चलती है ना यार, तो थोड़ा प्यार से बात कर लो, कुछ हो जाएगा। अगर आप उससे प्यार से बात करोगे तो वो भी आपसे प्यार से बात करेगा। तो ये प्यार प्यार के चक्कर में हमारी कंपनी जो है एकदम आगे पहुंच जाएगी, है ना। तो पोलाइटली सारे काम करो यार, क्यों इतना गुस्सा क्यों कर रहे हो आप, आराम से आराम से बात करो, है ना। वैसे वाले पोलाइटली आपको सारे क्वेरीज इंफॉर्मेशन अगर डायरेक्टर को चाहिए, अगर उसको आपको सॉल्व करना है, उसको अगर आपको सॉल्यूशन देना है तो उसको दो, उसको बताओ, उसको राह दिखाओ। कंपनी सेक्रेटरी का काम होता है हर व्यक्ति को राह दिखाना। अगर डायरेक्टर आके कुछ पूछ रहा है, अरे सुनो ना इसमें कौन सा लॉ लगेगा, तब आपको बताना है डायरेक्टर को। फिर वो पूछेगा कंपनी सेक्रेटरी को, अरे सुनो ना सीएस, ये स्पेशल रिजोल्यूशन क्या होता है? अगर कोई डायरेक्टर जिसको नहीं पता, और ऑब्वियसली बहुत लोगों को नहीं पता है, ये तो आपने सब्जेक्ट लिया इसके लिए इसके लिए आपको पता है, है ना दोस्तों। आपके बाजू में ही आपका कोई दोस्त होगा ना जो साइंस बैकग्राउंड का है, उसको पूछना भाई सुनना ये एजेंडा क्या होता है, वो क्या बोले है, क्या बोल रही है, कैसा वर्ड है ये, वो मिनट्स क्या होता है भाई, वो उसको पूछना है रिजोल्यूशन क्या होता है, ये स्पेशल रिजोल्यूशन क्या होता है, वो आपको पता कैसे दिख, ऐसे दिखेगा, तो भाई तू ये कर ले पहले, नहीं तू ये कर ले, मैं जा रहा हूँ यार, मेरे को तेरे से बात ही नहीं करना, वो ऐसी हरकत कर देगा, ठीक है। तो समझ रहे हो ना यार, कोई भी डायरेक्टर आपको अगर ऐसा आके पूछेगा, अच्छा आपको ये नहीं पता कि अरे मैं बताता हूँ ना, मैं सीएस हूँ कंपनी का, मेरा काम है। चलिए इनिशिएटिव, अगर कोई डायरेक्टर आपसे कुछ इंफॉर्मेशन कलेक्ट करना चाहता है तो आपको भी मेक श्योर करना है उसको बताए। अगर आपको पता है वो डायरेक्टर को इन्वायरमेंट लॉ क्या हो रहा है उसको पता ही नहीं यार, कौन से कौन से टाइप्स के लॉ है, water prevention act, air pollution act, है ना, इन्वायरमेंट पॉल्यूशन जितना भी हो गया यार, या नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल क्या होता है, उस पर्सन को पता नहीं है, वो डायरेक्टर आपको भी पता है, आप ऐसा देख रहे हो अरे डायरेक्टर अभी मेरे को पूछेगा तब बताऊंगा, नहीं नहीं नहीं, आप आप महान व्यक्ति हो, मानते हैं आपका नॉलेज हर चीज में है, लेकिन वो डायरेक्टर यहाँ पे स्ट्रगल कर रहा है, उसको बताओ यार, अपनी होशियारी आप बाद में मारना, वो स्ट्रगल कर रहा है पहले उसको बताओ। आपको इनिशिएटिव लेना है, अगर किसी को भी कोई दिक्कत आ रही है, कोई भी प्रॉब्लम वो फेस कर रहा है, आपको मेक श्योर करना है आप उसकी जाके हेल्प करो। एक्यूरेसी, अब देखो यार अगर एक सीएस है, अगर वो एक्यूरेट आंसर्स नहीं देगा, एक्यूरेट रिप्लाई नहीं देगा, तो बहुत दिक्कत हो सकती है। जैसे कि दोस्तों आपको पता है, चलो एक एग्जांपल देता हूं। ये दोस्तों देखिए स्पेशल रिजोल्यूशन है, एसपी लिखा है मैंने, स्पेशल रिजोल्यूशन है, ठीक है। ये स्पेशल रिजोल्यूशन कंपनी ने पास किया, ठीक है। कोई दिक्कत आ रही है इतने में? कोई दिक्कत आई समझने में? नहीं। बच्चा कह रहे सर इसमें क्या दिक्कत आएगी समझने में, एक कंपनी थी उसने स्पेशल रिजोल्यूशन पास किया, ठीक है। अब ये स्पेशल रिजोल्यूशन को दोस्तों क्या करना होता है पता है, आरओसी के पास आपको इसकी फाइलिंग करनी है, है ना, ऐसा स्कैन करना फोटो, ऑनलाइन प्रिंट कर देना है और एमसीए, एमसीए का पोर्टल यानी कि आरओसी का पोर्टल पे आपको सेंड कर देना है। कोई दिक्कत आई समझने में यहाँ तक किसी बच्चे को? बच्चा कह रहा है सर बिल्कुल नहीं, कितना आसान है ये, ठीक है। अब सर कोई भी लिंक पे आप जाके मतलब सेंड कर दोगे क्या? नहीं, इसका एक फॉर्म नंबर है। क्या फॉर्म नंबर है? एमजीडी 14, ये टी है, ठीक है, वो सब ठीक है, ये टी है। अब एमजीटी 14 वाली पोर्टल आपको खोलनी है, आपको अपने स्पेशल रिजोल्यूशन का फोटो वहां पे सेंड करना है, अप्लाई कर देना है, वो आरओसी के पास पहुंच जाएगी। ये एक प्रोसेस है स्पेशल रिजोल्यूशन को आरओसी के पास भेजने की, ठीक है। किसी को नहीं पता है, मैं आपको बता रहा हूँ, आउट ऑफ सिलेबस वाला क्वेश्चन है, मैंने सोचा ये पॉइंट समझाएंगे और डिटेल ही जाएंगे तो आपको मजा आए। अब एमजीटी 14 के जगह अगर कंपनी सेक्रेटरी 13 भेज दे तो, नहीं मुझे बताओ ना, अगर 13 चलो छोड़ो, 15 भेज दे तो, या चलो छोड़ो 41 करके कुछ भी उसको दिखे वहां जाके भेज दे तो चलेगा क्या? नहीं मुझे आप बताओ चलेगा क्या? अगर ये किसी आरओसी को पकड़ लिया ना, आरओसी पहले फाइन लगाएगी और पहले बोलेगी भाई तुम्हें तेरी सीएस की डिग्री कहाँ से ली है, तुझे पता, तू मेरे को पहले बता, क्या तेरा इंस्टीट्यूट के साथ कुछ था भाई, मतलब मुझे बता तेरे को सीएस बनाया किसने पहले। तो कंपनी सेक्रेटरी पे ऐसे कुछ एलिगेशंस आ जाएंगे, है ना। तो आपको मेक श्योर करना है, आप जब एक काम कर रहे हो एकदम एक्यूरेटली वे में कर रहे हो, आपका ध्यान आपका फोकस उसी वक्त पे है, ठीक है। जैसे भी आप ये यहाँ पे लेक्चर देख रहे हो लेकिन आपका ध्यान यहाँ पे नहीं है ना, तो दिक्कत हो सकती है आपका। अगर मैं लेक्चर दे रहा हूँ तो फोकस पूरा यहाँ पे होना चाहिए, एक्यूरेटली आपको सब कुछ समझना है, सब कुछ अच्छे से देखना है। चलिए भाई ब्रीविटी, ब्रेविटी देखिए एक नया वर्ड आया है अपने टेक्स्ट में, आइए इसको पहले समझते हैं। इसका मतलब होता है दोस्तों concise and important use of words, concise and important use of words. अब एक सेक्रेटरी ये पूरे कंपनी के सेक्टर में बहुत कुछ देखता है, टॉप लेवल मैनेजमेंट आदमी है, तो ये हर चीज को देखता है, ये मैनेजिंग डायरेक्टर को देखता है, ये सीईओ को देखता है, ये सारे डायरेक्टर्स को देखता है, ये सारे नीचे के लेवल के मैनेजर्स को देखता है, ये मैनेजर्स के नीचे के एम्प्लॉयज को भी देखता है, ठीक है, समझ में। अब अगर कोई एम्प्लॉय नीचे वाले लोअर लेवल का एम्प्लॉय इसको आएगा टॉप लेवल के पास और कुछ पूछेगा, तो क्या कंपनी सेक्रेटरी हर बात बताएगा? हाँ डायरेक्टर तेरे को पता है आज काले कोट में पहन के आया था, भाई क्या मस्त लग रहा था यार, वो कितना हैंडसम है अपने कंपनी का डायरेक्टर, और अपनी जो एमडी है ना यार बहुत सुंदर है यार, मतलब क्या नॉलेज है उनका। अरे नहीं, एम्प्लॉय आपसे क्या पूछने आया, उसको पानी का बॉटल किधर वो चाहिए। अरे यार तुम उसको हर चीज क्यों बता रहे हो, है ना। मैं क्या बोल रहा हूँ मतलब समझ रहे हो तुम। कंसाइज यानी कि एकदम स्मॉल वे में जितना पूछा है उसका एक समरी दे दो यार, मेरे को पूरी कहानी नहीं जाननी है मीटिंग में क्या हुआ, मीटिंग सात बजे स्टार्ट हुई, मैनेजिंग डायरेक्टर आके पहले गाना गाई, फिर उसने कंपनी की बात करी। अरे नहीं मेरे भाई, तू मुझे ये बता कंपनी में क्या डिस्कशन हुआ, मुझे ये बता, मुझे और उसमें भी क्या इंपॉर्टेंट है ये बता। तो इसे ब्रीविटी बोलते हैं, concise and important use of words. अगर डायरेक्टर कंपनी के सेक्रेटरी से कुछ पूछ रहा है ना, तो यार प्लीज इंपॉर्टेंट बता, डायरेक्टर को बहुत सारे काम करने हैं, ऐसा फालतू की बातें मत कर। सर मैं अभी समोसा खा रहा हूँ, समोसा का आखिरी बाइट है, समोसा खत्म हो जाएगा तब मैं आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर दूंगा। अरे नहीं भाई मेरे को नहीं जानना तू क्या खा रहा है, मैंने तेरे से क्या मांगा, इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मांगी, उसका एक समराइज्ड वे में प्लीज मुझे सेंड कर देना यार, मुझे तेरी फालतू बातें नहीं जाननी है, ठीक है। तो ये था प्रिकॉशंस, एग्जाम में आ सकता है क्वेश्चन। और इसमें से देखो यार दो थियरी है और चार तरह के लेटर है, बस वही है यार, फ्री के मार्क्स है, आपको कवर करने हैं। चलो आज का ये आखिरी दो मिनट का टॉपिक जिसका पूरा फोकस नहीं होगा ना, दिक्कत हो जाएगी, देख लो यार दोस्तों। चलो क्या है, circumstances under which a CS has to enter into a communication या Correspondence With Director. D मतलब डायरेक्टर है।
कोई ऐसे डी लिख के छोड़ नहीं देगा एग्जाम में, ये तो मेरी अंडरस्टैंडिंग के लिए, ये अपना काम लिखने में अपन टाइम वेस्ट ना करे, लेक्चर में फोकस करे, इसलिए मैं ऐसा करता हूँ। कोई बच्चा अगर ऐसा एग्जाम में करके आएगा उसको टीचर यहाँ पे सीधा क्रॉस कर देगी। इनफैक्ट हमारे जो कॉलेज के टीचर्स होते थे ना, अगर हम जनरल मीटिंग का सिर्फ जीएम या बोर्ड मीटिंग का सिर्फ बीएम लिखते थे ना, सीधा क्रॉस जीरो दे देती थी। तो ये मेक श्योर करना है। और इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ के बच्चे अगर ऐसा करेंगे ना तो बहुत खराब बात है। चलो क्या लिखा है यहाँ पे, ऐसा कौन से सर्कमस्टेंसेस है या ऐसे कौन से इवेंट है जहां पे एक CS has to enter into a correspondence, यानी कि एक सीएस को डायरेक्टर के साथ बातचीत करनी पड़ेगी। ऐसे कौन से सर्कमस्टेंसेस है, आओ देखते हैं। पहला क्या है, नोटिस एंड एजेंडा। पता ना, नोटिस 21 क्लियर डेज नोटिस अगर आपकी जनरल मीटिंग है, और 7 क्लियर डे नोटिस अगर आपकी बोर्ड मीटिंग है। Notice and agenda of board meeting, अगर सीएस को नोटिस प्रोवाइड करना है या एजेंडा प्रोवाइड करना है किसी डायरेक्टर को, तो डायरेक्टर आके कॉल करेगा कि सीएस को, अरे सीएस सुनना भाई, कब नोटिस भेजेगा तू, नोटिस जल्दी भेज। नहीं, ये गलती बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। कंपनी सेक्रेटरी का काम है notice and agenda on time सारे लोगों को मिल जाए, सारे डायरेक्टर्स को मिल जाए। अब बताओ, अगर एक सीएस की ड्यूटी है नोटिस भेजना और अगर वो नहीं भेजा, क्या ये अच्छा लगेगा? डायरेक्टर आपको सामने से कॉल कर रहा है कि भाई अपना काम कर ले, अगर ऐसा हो गया, आप सोचो एक सीएस का नाम खराब हुआ कि नहीं? वो डायरेक्टर क्या सोचेगा, यार मैंने किसको सेक्रेटरी अपॉइंट किया है, अपने इंडिया में इतने अच्छे अच्छे टैलेंटेड सीएस है, अपकमिंग सीएस, इतना ब्राइट फ्यूचर है, अरे हटाओ इसको, सही से काम नहीं कर रहा है, नोटिस ऑन टाइम नहीं भेज रहा। क्या एक इंपैक्ट, क्या आपकी एक गुडविल जो है एक सीएस की, क्या वहां पे आपके इंडिविजुअली क्या वहां पे अच्छी सी दिखी कि नहीं? बच्चा कह रहा है नहीं सर मेरा रेप्यूटेशन खराब हो गया क्योंकि मैंने नोटिस ऑन टाइम नहीं भेजा, सॉरी सर गलती हो गई। तो ये नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ये कौन से कौन से केसेस हैं यहाँ पे एक सीएस को डायरेक्टर्स के साथ इनिशिएटिव लेना है, कम्युनिकेशन करना है, ठीक है। अब कनेक्ट करते जाओगे हम जो भी बोलेंगे। Disclosure of personal interest of a director in a contract. Personal interest नहीं पता है क्या? चलो मैं बताता हूं। एक कंपनी है, दूसरी कंपनी है, इसका नाम जेआर, इसका नाम आरजे। मुझे एक बात बताओ, आप अपने राहुल सर को जानते हो? ठीक है सर जानते हो बिल्कुल। उनका एक भाई भी है, पता है आपको, उसका नाम क्या है? रोहन, ठीक है। ये है अपने जेआर, यानी कि जेआर पता ही है, JR Tutorials, और ये अपना आरजे उनका छोटा भाई, ठीक है। अब इस कंपनी का ना दोस्तों एक डायरेक्टर है और इस कंपनी का नाम है राहुल। मैं क्या बोल रहा हूं, ये जेआर कंपनी है, ये डायरेक्टर है और इस डायरेक्टर का नाम है दोस्तों राहुल, और ये आरजे कंपनी है, इस डायरेक्टर का नाम है, इसमें से एक कंपनी ऑब्वियसली, उसमें से एक डायरेक्टर है और उस डायरेक्टर का नाम है रोहन।
एकदम क्लियर यहां तक? एक कंपनी दूसरी कंपनी, ये कंपनी का डायरेक्टर का नाम राहुल, एक और कंपनी है जिसका नाम आरजे है, उसमें से एक डायरेक्टर है, उसका नाम क्या है दोस्तों? रोहन। ये दो यहाँ पे क्लियर हो गया आपको। अब आपको भी पता है, मेरे को भी पता है कि राहुल और रोहन एक बहुत अच्छे प्यारे भाई है, दोनों भाई है, ठीक है। अब राहुल सर, अगर हम ऐसे सारे टीचर्स को बिठाएं यहाँ पे, सुनो ना, हमें एक ऑफिस खरीदना पड़ेगा, बहुत जरूरत है भाई ऑफिस की, क्या बात है, इतने सारे लेक्चर्स प्रोवाइड करना पड़ रहा है, हमारे पास ऑफिस ही नहीं है, ऑफिस की है हमें जरूरत। मेरा ना एक कंपनी के साथ पहचान है, एक कंपनी है, इस कंपनी का नाम आरजे कंपनी है, पता है तेरे को आरजे कंपनी? मैं तो नहीं जानता, पता नहीं कौन है उसका डायरेक्टर, पता नहीं कौन है उसका ओनर। देखो राहुल सर कैसी झूठी झूठी बात कर रहे हैं, ये आरजे कंपनी उनके भाई है और उनके भाई ही वहां पे डायरेक्टर है, ये राहुल सर को पता है, पता है कि नहीं? बिल्कुल पता है। लेकिन राहुल सर हमें क्या बोल रहे हैं, अरे क्या पता कौन है यार, मैं तो नहीं जानता, चलो एक काम करते, मैं तो नहीं जानता हूं, उनसे कॉन्ट्रैक्ट करते। क्या करते, उनसे कॉन्ट्रैक्ट करते। यहाँ पे देखो राहुल सर का मेन इंटेंट, मेन उनका मोटिव क्या था, मेन उनका मोटिव दोस्तों ये था कि ये कंपनी को पता ना चले और वो ये कंपनी के साथ कॉन्ट्रैक्ट में आ जाए, ठीक है, कॉन्ट्रैक्ट में ये कंपनी को पता ना चले और ये कंपनी के साथ कॉन्ट्रैक्ट में आ जाए। अब बच्चा कह रहे सर क्यों आ जाए, छोड़ो ना, दोनों भाई भाई आपस में कॉन्ट्रैक्ट ही तो कर रहे। अब सोचो यहाँ पे भाई रिलेशन, ब्रदरहुड की वाले रिलेशन की बात हो रही है, है ना, भाई से किस चीज के पैसे लेने, अगर ऐसी बात हो जाए, है ना, राहुल सर ने रोहन सर के लिए, रोहन सर की कंपनी के लिए अगर कुछ हजार रुपए की चीज करी, हजार रुपए की चीज करी, तो क्या राहुल सर रोहन सर को बोलेंगे ला भाई हजार रुपए दे या बारह सौ रुपए दे? क्या राहुल सर उनके भाई से पैसे लेंगे? और अगर ले भी ले तो क्या उनसे एक्स्ट्रा चार्ज करेंगे, और एक्स्ट्रा चार्ज कर भी लिया तो क्या उसमें प्रॉफिट इंक्लूड करेंगे? बच्चा करे नहीं सर, क्या पता भाई है तो सस्ते में दे दे, और अगर सस्ते में दे दिया तो ये कंपनी का नुकसान हो सकता है ना, है ना। मैं राहुल सर को जाके बोलूंगा अरे राहुल सर मैं आपके जेआर कंपनी का एक और डायरेक्टर हूं, ये हजार रुपए की चीज आपने वो कंपनी जिसमें वो डायरेक्टर आपका भाई है, आपने उसको पांच सौ रुपए में क्यों दी, क्यों दी? नहीं मुझे बताओ क्यों दी, अरे बताओ, है ना। क्या हुआ यहाँ पे, ये हो गया दोस्तों डायरेक्टर ने अपनी पोजीशन का मिसयूज किया, ठीक है। यहाँ पे डायरेक्टर जो है पर्सनल कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है उससे, यार पर्सनल रिलेशन है ना, पर्सनल रिलेशन समझ रहे हो कि कैसा है यहाँ पे पर्सनल रिलेशन। तो ये क्या हुआ, राहुल सर अगर कोई ऐसा ट्रांजैक्शन करना चाहते हैं तो पहले राहुल सर को मीटिंग में बताना है, सुनो दोस्तों एक कंपनी है, वो ना मेरे भाई की कंपनी है, वहां पे ना अपने को जो हजार रुपए का सामान है ना वहां पे उसको नौ सौ रुपए में देने का है, प्लीज मेरा भाई है ना यार, चलेगा ना दोस्तों, पक्का चलेगा, कोई इशू नहीं किसी को। अगर राहुल सर ऐसा करते तो क्या हमें कोई प्रॉब्लम होता? अरे नहीं ना, उन्हें पहले ही तो बता दिया यार कि उनकी भाई की कंपनी है, कोई बात नहीं सर कर लो ना, क्या इशू, अपना ही तो भाई है, अपना ही तो कंपनी है ना, आपकी भाई की हुई तो। लेकिन यहाँ पे राहुल सर ने क्या किया, हमें फ्रॉडलेंटली छुपा के रखा कि उनके भाई की कंपनी है, है ना, और बाकी छोड़ो सस्ते में और डील कर लिया। अरे गलत बात है भाई, ऐसा थोड़ी होता है, हम आपको मना नहीं करते ऑब्वियसली, लेकिन बताओ तो सही कि आपकी ही भाई की कंपनी है, है ना। तो ये क्या हुआ, अगली बार से ये कंसेप्ट में मैं इतना टाइम नहीं लगाऊंगा। यहाँ पे पर्सनल डिस्क्लोजर वाला जो पॉइंट है ना, ये आज तक हमने कभी डिस्कस नहीं करा और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बच्चे नहीं समझ पाते सर ये पर्सनल डिस्क्लोजर ऑफ इंटरेस्ट क्या है सर, ये हमने कभी नहीं सुना। तो ये वो चीज है। अब यहाँ पे डायरेक्टर का इंटरेस्ट था पर्सनल, बिल्कुल था सर। डायरेक्टर पहले किसको बताएगा? डायरेक्टर पहले सीएस को बताएगा और बोलेगा सुनना सीएस एक मीटिंग तो बुला, उस मीटिंग में ना मैं ना अपना जो डिस्क्लोजर ऑफ इंटरेस्ट है मैं सबको मीटिंग के सामने बोलना चाहूंगा कि ये जो कंपनी है ना ये मेरी कंपनी है, तो मतलब ऐसे बातचीत करूंगा उनसे। तो ये क्या है डिस्क्लोजर ऑफ इंटरेस्ट, पहले डायरेक्टर एक सीएस को देगा, सीएस एक मीटिंग बुलाएगा और उस मीटिंग में ये डिस्कशन होगी। अगर हम क्या पढ़ रहे फिलहाल ये समझ रहे हैं ना कौन से कौन से केसेस में एक सीएस को कम्युनिकेट करना है डायरेक्टर्स के साथ। तो ये दो, ये चार केसेस है, लेकिन ये चार केसेस पे दोस्तों आपको एग्जाम में आ जाएगा कि लेटर लिखो। अब वो लेटर तो लिख देंगे लेकिन उसका मतलब पता हो तब आप और अच्छे से लिख पाओगे कि नहीं। अब यहाँ पे ये जो इंटरेस्ट वाला पॉइंट था ये आप खुद से फ्रेम कर सकते हो कि नहीं जब आप वो लेटर लिखोगे। बच्चा कह रहे हाँ सर ये एग्जाम्पल को याद रख लेंगे तो शायद थोड़ा बहुत अच्छे से हम प्रेजेंट करके आ जाए। बिल्कुल। Report to director who was absent for meeting. देखो यार एक बोर्ड मीटिंग हुई, ठीक है, उसमें एक डायरेक्टर नहीं आया, बोर्ड मीटिंग हुई उसमें दोस्तों डायरेक्टर नहीं आया। अब सीएस का काम है ना, जो डायरेक्टर नहीं आया उसको लिख दे हेलो सर आज मीटिंग हुई थी लेकिन सॉरी सर आप दिखे नहीं, आप किधर बिजी थे क्या? अब चलो आप बिजी थे मैं समझ सकता हूँ, आप बहुत बड़े आदमी हो, बहुत बिजी स्केड्यूल होता है आपका, कोई बात नहीं आप नहीं है, लेकिन सुनो ना सर एटलीस्ट जान तो लो इस मीटिंग में क्या हुआ। ये ड्यूटी है कि नहीं सीएस की बताना डायरेक्टर को जो एब्सेंट था? बिल्कुल है, सीएस जो है कम्युनिकेट करेगा डायरेक्टर को। चलो समझ गए। आखिरी है reminding the director of provision regarding absenteeism at board meeting. क्या ये एक कंपनी सेक्रेटरी जब मीटिंग लेता है, बोर्ड मीटिंग लेता है ना, ठीक है, बोर्ड मीटिंग चल रही है, वो अटेंडेंस ले रहा है सबकी, अच्छा सारे डायरेक्टर्स आ गए, कौन नहीं आया, अच्छा आप नहीं आएगा, अरे यार इसको बोला था यार, नोटिस भी भेजी थी, इसको बोला भी था आपको ऑन टाइम आना है, एट प्लेस बरोबर सब कुछ भेजा था लेकिन नहीं आया ना, चलो ठीक है इसको लेटर में लिख के देता हूँ कि क्या हो गया सर, आप बहुत सारे मीटिंग्स में एब्सेंट हो रहे हो, क्या हो गया, ये आपकी पहली मीटिंग नहीं है, आप इसके पिछले तीन मीटिंग में भी नहीं आए थे, अब तो हद हो गई यार, तीन चार मीटिंग से नहीं आ रहे हैं, मैं इसको कम्युनिकेट करता हूँ, है ना। तो ऐसे केस में भी आपको कम्युनिकेट करके बताना है, ठीक है। देखो यार दोस्तों ये चार पॉइंट थे, इसमें से सेकंड पॉइंट जो है ना, ये इलेवेंथ का बच्चा क्या करता है, इसको रट्टा मार के जाता है, एग्जाम में लिख देता है, और इसका जो लेटर आता है वो भी रट्टा मार के जाता है, लिख देता है। लेकिन अपना काम तो है ही हर चीज में अच्छे से समझने का। ये इंटरेस्ट ऑफ डायरेक्टर्स ना काफी लोग नहीं समझ पाते हैं। देखो यार अगर फिर भी कोई इशू आ रहा है तो मैं ऑन वन शॉट तो प्रोबेबली नहीं समझ आए, हो सकता है, मैं बिल्कुल अलाउ करता हूँ, कोई बात नहीं है यार। क्या करना है, इंस्टाग्राम मेरा आईडी है, ठीक है, कॉन्टैक्ट करो, मेरे को भेजो sir personal interest of director disclosure नहीं समझा, हम रट्टा मार लेंगे। अगर कुछ बच्चा ऐसा सो, ऐसा सोच रहा है अरे छोड़ना भाई एक पॉइंट का एक लाइन है, रट्टा मार के एग्जाम में आएगा तो लिख दूंगा, क्या दिक्कत है। लेकिन अगर आपको समझ में आ रहा है ठीक है, अगर आपको रट्टा मारना है तो भी मतलब क्या ही कर सकता हूँ, कंसेप्ट को क्लियर रखो तो ज्यादा मजा आएगा। और अगर फिर भी अगर आपको फिर भी इशू आ रहा है ये मेरा इंस्टाग्राम आईडी है, कांटेक्ट करो। अगर आप कमेंट सेक्शन में पूछोगे सर प्लीज़ बता दो तो मैं नहीं बता पाऊंगा, क्योंकि फिर मैं फिर क्या करूंगा यार, अपने वर्ड्स में लिखना पड़ेगा मुझे इंग्लिश में, और मैं आपको फिर सेंड करूंगा, तब आपको शायद रीड करके फिर भी समझ आ जाए। लेकिन अगर कोई बच्चा है जो चाहता है सर प्लीज़ आप ऑडियो भेज के एक बार वापस समझाओ ना, मैं आपको तीन चार ऑडियो भेज दूंगा लेकिन समझा दूंगा, ठीक है, वो बेटर वर्जन होता है थोड़ा सा, इसलिए मैं कहता हूँ। बाकी यार दोस्तों ठीक है, ये लेक्चर को अपन यहाँ पे एंड करते हैं। नेक्स्ट लेक्चर में अपन पता है क्या करने वाले, ये सारे चार टॉपिक दिख रहे हो आप, इसके आपके बुक में लेटर दिया है और ये चारों टॉपिक में से कोई एक लेटर आ जाएगा आपके एग्जाम में कि भाई ये जो लेटर है ना बताओ, बना के दिखाओ कैसा दिखता है, तो ये क्वेश्चन एग्जाम में आ जाएगा, ठीक है। अब एग्जाम में ऐसे स्कोर करना है कि नहीं है आपको। अब लेटर कैसा आता है, कितने मार्क्स का आता है, क्या आपको उसमें मार्क्स मिलता है, ये दोस्तों हमने लेसन नंबर नाइन में डिस्कस किया था, वापस एक बार डिस्कस करने वाले हैं, टेंशन ना लो, लेकिन लेसन नंबर नाइन को ब्लैंक नहीं करना है। बाकी चलो यार दोस्तों, इस लेक्चर को आपको शेयर करना है अपने सारे एसपी के फ्रेंड्स के साथ, सारे फैला दो यार सभी को दोस्तों, लाइक करना है, ठीक है, सब्सक्राइब कर रखा है आई होप, बाकी सारे टीचर्स को आपको फॉलो कर देना है। चलो फिर दोस्तों इस लेक्चर को अपन यहाँ पे एंड कर देना एंड आई होप आपको समझ में आया। और ये भाई डिस्क्लोजर ऑफ इंटरेस्ट मस्त टॉपिक है, एक बार वापस बैक करो, वापस आराम से देखो, मे बी समझ में आ जाए, नहीं आता कॉन्टेक्ट करना है, समझाऊंगा।